हेलो एवरीवन, आइए आज हम लोग जानते हैं सिले सिलाए वस्त्रों की आवश्यकता। उपभोक्ता की अधिक मांग के कारण सिले सिलाए वस्त्रों की आवश्यकता बढ़ रही है। सिले सिलाए वस्त्रों की आवश्यकता निम्नलिखित कारणों से भी बढ़ रही है। जैसे पहला है समय की बचत। सिले सिलाए वस्त्र खरीदने से व्यक्ति के समय की बचत होती है। वह एक बार बाजार में जाकर अपनी आवश्यकता एवं आर्थिक स्थिति के अनुरूप वस्त्रों का चुनाव कर लेता है। उसे दर्जियों के कई चक्कर नहीं लगाने पड़ते। दर्जी एक वस्त्र के सिलने में बहुत समय भी लगा देता है। ये तो सही बात है कि दर्जियों के चक्कर बहुत लगाने पड़ते हैं और सिले सिलाए वस्त्र ज़रूरत के हिसाब से आसानी से बाज़ार में उपलब्ध हो जाता है। दूसरा है, तैयार वस्त्र सस्ते होते हैं। यदि बाजार से कपड़ा खरीदकर वस्त्र सिलवाया जाए तो बाजार में मिलने वाली उसी किस्म के तैयार वस्त्र से वह महंगा पड़ता है। तैयार वस्त्र अधिक अधिक संख्या में बनाए जाते हैं, इसलिए उनके लिए इकट्ठा कपड़ा खरीद लिया जाता है, जिससे कपड़ा सस्ता हो जाता है। उनकी कटाई एवं पैटर्न, उनकी कटाई एक पैटर्न पर होती, एक पैटर्न पर होती है। उन्हें सिल, उन्हें सिलने के लिए दर्जी को थोक में कपड़े दे दिए जाते हैं, इसलिए कम कीमत पर सिलाई हो जाती है। इससे सिलाई सिलाए वस्त्र सस्ते पड़ते हैं। क्या है, दर्जियों को भी थोक में वस्त्र मिल जाता है सिलने को, तो सिलाई थोड़ी कम हो जाती है। लेकिन अगर हम अकेले एक कपड़े की सिलाई करवाते हैं तो कपड़ा खरीदने में भी महंगा हो जाता है और कपड़े की सिलाई भी बहुत अधिक हो गई है। फिर है नेक्स्ट पॉइंट है दर्जियों की परेशानियों से बचना। सिले सिलाए वस्त्र खरीदने पर व्यक्ति दर्जियों की परेशानियों से बचता है। वह एक बार ही एक बार ही अपनी रुचि के अनुसार वस्त्र खरीद लेता है। उसे कई बार दर्जी के चक्कर नहीं लगाने पड़ते। रेडीमेड वस्त्रों की दुकानों पर ही दर्जी होते हैं, वे तत्काल उसे अपने हिसाब से फिटिंग भी कर देते हैं, तो इससे ग्राहकों को बहुत ही सुविधा हो जाती है। जल्दी में तैयार वस्त्र ही उचित चुनाव होते हैं। अगर बहुत जल्दी में वस्त्र लेना है तो सही होता है कि जल्दी से रेडीमेड वस्त्र खरीद लिए जाएं। कई बार हमें तत्काल वस्त्रों की आवश्यकता होती है। ऐसे समय में हम तैयार वस्त्रों द्वारा ही अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं। फिर एक पॉइंट और है इसमें, चुनाव के लिए बाजार में अनेक अच्छे डिज़ाइन भी उपलब्ध होते हैं। रेडीमेड वस्त्रों में विभिन्न विभिन्न डिज़ाइन मिलते हैं और व्यक्ति अपनी मनपसंद तथा शारीरिक फिटिंग के अनुरूप उसका चुनाव कर सकता है। अन्यथा कपड़े खरीदने के बाद डिज़ाइन का चुनाव डिज़ाइन का चुनाव करना पड़ता है।
जिस भी अगर बड़े साइज़ का भी रेडीमेड वस्त्र खरीद, पसंद आने से खरीद लिया जाता है तो फिर उसे टेलर वहीं पे बैठकर तुरंत फिटिंग भी कर देता है। तो इन सब सुविधा, सुविधाओं के कारण आजकल लोग चाहते हैं कि वो रेडीमेड वस्त्र ही खरीदें। आइए इसके बाद हम लोग देखते हैं गुणवत्ता के चिन्ह। यहाँ गुणवत्ता के कुछ चिन्ह चिन्ह हैं जिन्हें आपको खरीदने से पहले जांचना चाहिए। किसी भी वस्त्र को खरीदने से पहले अगर व्यक्ति को थोड़े थोड़ी बहुत भी वस्त्रों की जानकारी है तो उसके क्वालिटी को ज़रूर देख लेना चाहिए। जैसे सबसे पहले हम लोग देखते हैं कपड़ा, फैब्रिक। कपड़े में सिलवटे, फीकापन नहीं होना चाहिए तथा टिकाऊपन होना चाहिए। सिलवटे जांचने के लिए कपड़े को निचोड़ कर परीक्षण करें। अपनी स्थिति के अनुरूप देख रेख निर्देशों के अनुसार उस, उसे जांचें। ऐसा नहीं कि डेली वाले कपड़े को हम लोग महँगा कपड़ा लेकर ड्राई वॉश का कपड़ा ले ले लिए तो फिर भी परेशानी हो जाती है। दूसरा है सिलाई। सिलाई मज़बूत होना चाहिए। बनावट, जोड़ तथा किनारों के साथ की संपूर्णता देखें। जो भी सिलाई किए गए हो वो अच्छे होने चाहिए, मजबूती से होने चाहिए। फिर है अस्तर। इनमें वस्त्रों की उचित आकार तथा ठहराव, इनसे वस्त्रों को उचित आकार तथा ठहराव दिया जाता है। इस काम के लिए जो भी कपड़ा लिया जाए वह दूसरे कपड़े के अनुरूप ही होना चाहिए। अस्तर मुलायम तथा सुविधाजनक होना चाहिए। बहुत तंग सिला हुआ अस्तर निकल जाता है। कोट व ब्लेजर में एक आंतरिक अस्तर भी होता है। उसके किनारों से अच्छी तरह, उसे किनारों से अच्छी तरह जोड़ना चाहिए। अस्तर कंधों तथा बगल से भी सावधानी व मजबूती से जुड़ा होना चाहिए। अस्तर पक्के रंग का तथा पहले से ही सिकोरा गया होना चाहिए। अस्तर जो भी कपड़े के अंदर डाला जाता है ताकि कपड़े की पारदर्शिता ना दिखे और कपड़े को अच्छे से उस, उसके आकार के लिए भी बनाया जाता है। सही आकार ले सक, ले लेता है, अस्तर डालने से कपड़े ले लेते हैं। फिर है बंधक। बंधक कपड़े के अनुसार उचित आकार के होने चाहिए। वे कपड़े से बिल्कुल मिलते होने चाहिए। यदि अदृश्य बनाते हो तो वे पट्टी से बिल्कुल छिप जाने चाहिए। फिर है ट्रिम। ट्रिम अच्छी तरह जुड़ी जुड़े समन्वित होने चाहिए तथा पोशाक के प्रदर्शन से अनाकर्षित नहीं होने चाहिए।
फिर है ब्रांड। ब्रांड भी देखना ज़रूरी है। तो परिचित, अच्छी, परिचित, अच्छी तरह स्थापित कंपनी के लेवल विशुद्ध गुणवत्ता निर्देशित न कर सके, किंतु इस बात की गारंटी ले सके कि कपड़े, यदि कपड़े में कोई समस्या आती है तो कंपनी उसे बदल देगा या रिटर्न करेगा या उसकी कुछ, उसकी समस्याओं का समाधान करेगा, तभी कपड़े को लेना चाहिए। तो ये कुछ बातें हैं, गुणवत्ता चिन्ह जो है, ये कुछ बातें हैं जिसे बहुत ही परख कर ही कपड़े की खरीदारी करनी चाहिए। इसके बाद हम लोग देखते हैं सिले सिलाए वस्त्र खरीदते समय कुछ ध्यान देने योग्य बातें। किन किन बातों पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है, उसके बारे में हम लोग जानेंगे। तो तैयार वस्त्र को खरीदने से कई लाभ हैं। सिले सिलाए वस्त्र खरीदने से वस्त्र कम समय में तैयार हो जाते हैं। अधिकांश व्यक्ति सिले सिलाए वस्त्र खरीदना ही पसंद करते हैं। इसके लिए धन की बुद्धिमानी से ही, धन को बुद्धिमानी से ही खर्च करना चाहिए। सिले सिलाए वस्त्र खरीदते समय निम्नलिखित बातों का ध्यान रखना अत्यंत आवश्यक है। जैसे सबसे पहले हम लोग उसमें ध्यान देंगे कि इसकी सिलाई कैसी है, सीवन। कपड़े को उलट पलट कर देखें कि क्या कपड़े के जोर में काफ़ी दबाव है जो आवश्यकता आने पर खोलकर बड़ा किया जा सके। ऐसा नहीं कि एकदम किनारे से सिलाई किया हुआ है तो अगर उसे थोड़ा बढ़ाना चाहे तो वो बढ़ भी नहीं सकता है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। उनकी चौड़ाई एक सी होनी चाहिए। मजबूत सिलाई गुणवत्ता की निशानी होती है। चौड़ी सिलाई पहनने पहनने में अच्छी रहती है। तंग सिलाई में फेर बदल कठिन हो जाता है। बहुत ज़्यादा टाइट कपड़ा क्या होता है, पहनने में भी परेशानी होती है, कपड़े मसक भी जाते हैं, उसकी सिलाई ढीली पड़ जाती है। यदि कपड़े के धागे किनारों से आसानी से ढीले होकर खुल जाएँ तो उसके किनारों को इस प्रकार मोड़ना चाहिए कि मोड़ से मोटा न दिखे। उन्हीं कपड़ों में अधिकतर किनारों को पीको कर दिया जाता है, जिससे उनके धागे नहीं निकलते हैं। इसके बाद है, बड़ी सीवन में सिले वस्त्र एक या दो बार पहनने के बाद उघड़ जाते हैं। दूरी, ज़्यादा दूरी पे स्टिच, स्टिचिंग किया हुआ कपड़ा जो होता है वो जल्दी खुल जाता है। सीवन का निरीक्षण करते समय निम्नलिखित बातों का ध्यान रखना चाहिए। जैसे वस्त्र छोटी सीवन में सिला गया हो, इस चीज़ का ध्यान रहे। सिलाई के लिए जोर के पास अतिरिक्त कपड़ा छोड़ा जाना चाहिए। ऐसा नहीं कि बिल्कुल किनारे से मशीन चला दिया गया हो, ताकि वो उस कपड़े में थोड़े से भी बढ़ने के कोई चांसेस ना हो, तो ऐसा नहीं होना चाहिए।
वस्त्र के किनारों को पीको करा करा गया है या नहीं, ये भी देख लें। वस्त्र की सिलाई पक्की होनी चाहिए। जहाँ जहाँ कपड़ा काट कर आपस में जोड़ा गया हो, वहाँ वहाँ सिलाई इतनी मज़बूत होनी चाहिए कि तनाव को सह सके और फटे नहीं। फिर है तुरपन। दूसरा क्या, पहला था सिवन, उसके बाद है तुरपन, जिसको हम लोग हेमिंग भी बोलते हैं। तैयार वस्त्रों पर परिसज्जा के लिए की गई तुरपन भी कई बार बहुत मोटी होती है तथा एक बार यदि धागा कहीं अटक जाए तो पूरी तरह खिंचकर बाहर निकल आती है। बहुत मो, मोटा मो, मोटे मोटे या दूरी पे हेमिंग किया गया होता है हेम किया गया होता है तो वो बहुत जल्दी खुल जाता है। और एक बार खुलता है तो सारा का सारा धागा निकल जाता है उससे। अतः तैयार वस्त्रों पर की गई तुरपन का निरीक्षण भी ध्यानपूर्वक करना चाहिए। तुरपन का निरीक्षण करते समय निम्नलिखित बातों को ध्यान में रखना चाहिए। पहला, जैसे तुरपन सदैव इकहरे धागों से की गई हो। इकहरा धागा मतलब एक एक ही धागे से, दोहरा धागा नहीं लगाना है उसमें। इकहरा धागा से करने से क्या होता है, वो दिखता नहीं है, बहुत महीन हेमिंग होती है। तुरपन पास पास की गई हो, तुरपन का टाका तिरछा लिया गया हो, तुरपन उसी रंग के धागे से की गई हो जिस रंग का वस्त्र हो। जैसे क्या होता है, ब्लाउज के किनारे में आजकल तो पाइपिंग डालकर सिलाई कर दी जाती है, लेकिन फॉल पिक, फॉल लगाने में, फॉल में तुरपन की ही आवश्यकता होती है, या शर्ट के नीचे जो हेमिंग किया जाता है, हेम किया जाता है शर्ट की सिलाई के बाद, तो ये सब हाथ की कारीगरी है। तुरपन का अंतिम छोर सही तरीके से बंद होना चाहिए, उसको अच्छे से लॉक कर देना चाहिए लास्ट में, जब हेम की हेम, हेमिंग जब समाप्त हो जाता है तो अच्छे से लॉक कर देना चाहिए। तीसरा है प्लैक प्लैकेट या बटन की पट्टी। प्रत्येक वस्त्र को पहनने तथा उतारने के लिए उसका कुछ भाग खुला रखा जाता है। इस भाग को वस्त्र पहनने के लिए बंद किया जाता है। वस्त्र में जिस स्थान पर वस्त्र को बंद किया जाता है तथा बटन लगाए जाते हैं उसे प्लेकेट कहते हैं। वस्त्रों पर बटन की पट्टी वस्त्र के अनुरूप लगाई जाती है, मैचिंग करके लगाया जाता है तथा इसकी लंबाई एवं चौड़ाई आवश्यकता अनुसार रखी जाती है। इसे बनाने के लिए अतिरिक्त कपड़ा लगता है, अतः कपड़ा बचाने के लिए कई बार बटन की पट्टी बहुत छोटी बनाई जाती है, जिससे वस्त्र पहनने तथा खोलने में काफ़ी कठिनाई होती है। प्ले, प्ले, प्लेकेट का निरीक्षण करते समय निम्नलिखित बातों का ध्यान रखना चाहिए। जब हम लोग प्लेकेट के जगह को देखते हैं तो उसमें जैसे वस्त्र पर झोल ना पड़े, बटन की पट्टी सफाई से लगी लगी हो, पट्टी की चौड़ाई उचित हो, फिर बटन या हुक पास पास लगे हों, सिलाई उचित प्रकार से की गई हो, इन सब चीज़ों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। फिर है बटन, हुक, काज इत्यादि। फोर्थ जो है पॉइंट है बटन, हुक, काज इत्यादि। सिले सिलाए वस्त्रों पर लगे बटन, हुक, काज इत्यादि का निरीक्षण करना भी बहुत आवश्यक है। बटन, हुक, काज आदि का निरीक्षण करते समय निम्नलिखित बातों का ध्यान रखना आवश्यक है। जैसे बटन, हुक, काज आदि सफाई से लगे हो, लगाने में फिनिशिंग दिखना चाहिए, ऐसा नहीं कि जैसे तैसे लगा दिया गया हो, वो भी अच्छे ढंग से लगाया गया होना चाहिए। यही सही प्रकार से अपना कार्य कर रहे हों। प्लेकेट पर लगे उपकरण कपड़े के रंग से मेल खा, खाते हुए होने चाहिए। जिन उपकरणों की जिस वस्त्र में आवश्यकता होती है उन उपकरणों का ही प्रयोग करना चाहिए, अन्यथा नहीं। काज की जगह छोड़ी गई या पूर्ण रूप से सही ढंग से काज का भरा गया है या नहीं, इससे भी देख लेना चाहिए। फिर अगला कारीगरी। रेडीमेड तैयार रेडीमेड वस्त्रों को उन पर की गई कारीगरी कारीगरी का निरीक्षण करने के बाद ही उन्हें खरीदना चाहिए। फिर है कई बार तैयार वस्त्र को आकर्षक बनाने के लिए उन पर मोती, सितारे, कढ़ाई, टाई टाइपिन, फ्रील, लेस आदि लगाए जाते हैं। इस तरह से परिसज्जा, वस्त्रों की परिसज्जा, वस्त्रों को सुंदर बनाने के लिए उस पर परिसज्जा की जाती है। इन चीज़ों को लगाकर मोती, सितारे, कढ़ाई या टाइपिन, फ्रील, लेस इत्यादि लगाकर वस्त्रों को सुंदर बनाया जाता है। तो ये भी देख ले कि वे अच्छे क्वालिटी का है या नहीं, उसके रंग तो नहीं निकलते हों, इन सब चीज़ों का ध्यान रखना ज़रूरी है। कारीगरी की जांच जांच करते समय इसमें भी कुछ बातें हैं, उन्हें ध्यान में रखना है। जैसे अलंकरण वस्त्र पर खिलते हुए होने चाहिए, ऐसे ऐसे नहीं कि कुछ भी लगा दिया गया हो, जो भी उस उसके लिए सूटेबल हो वही अलंकरण वस्त्रों पर लगा होना चाहिए। मोती, सितारे, लेस सफाई से लगाए जाने चाहिए। उनका रंग मजबूत पक्का होना चाहिए। अलंकरण मुख्य वस्त्र की किस्म से मिलते होने चाहिए। लेस, पाइपिंग, सितारे, मोती पक्केपन से लगे होने चाहिए। अलंकरणों द्वारा सज्जा संतुलित होनी चाहिए। फिर है लगाई गई सजावटी सामग्री वस्त्र को धोने के पश्चात उचित रह सकेगी या धोने के बाद अच्छी नहीं लगेगी, तो इस बात की भी जांच कर ले, या बेकार हो जाएगी, तो इसका भी ध्यान रखना है। फिर हम लोग देखते हैं इसी में डिज़ाइन है। आगे बढ़ते हुए डिज़ाइन पहनने वाले व्यक्ति पर अच्छा लगेगा या नहीं, ये बहुत ज़रूरी है कि जो भी डिज़ाइन के कपड़े हम लोग ले रहे हैं, फैशन के फैशन के अनुसार अनुकूल हम लोग वस्त्रों का चुनाव भी करते हैं, तो सिर्फ फैशन को नहीं देखना है, ये भी देखना है कि वो जिस व्यक्ति के लिए लिया जा रहा है उस पर वो अच्छा लगेगा या नहीं। फिर डिज़ाइन हमारे व्यक्तित्व में निखार लाने वाला होना चाहिए। उस, हमें उसी डिज़ाइन का वस्त्र खरीदना चाहिए जो हमारे व्यक्तित्व के अनुरूप हो, जो हमारे ऊपर अच्छा लगता हो, वैसे वस्त्रों का चुनाव करना चाहिए। फिर डिज़ाइन को आकर्षित बनाने के लिए विभिन्न रंग के कपड़ों का प्रयोग करना चाहिए अथवा विभिन्न धागों से कढ़ाई की जाती है। यदि इन चीज़ों के रंग रंग के पक्केपन का ध्यान नहीं रखा जाता तो जिससे एक बार धुलने के बाद रंग निकल जाने के बाद वस्त्र बेकार हो जाते हैं। पुरुषों के कफ या कॉलर उपयुक्त विधि से तैयार होने चाहिए, अन्यथा वे करापन खो देते हैं। कॉलर में थोड़ा करापन आना चाहिए या या बाँह पे तो बकरम के कपड़े लगाए जाते हैं। तो इन सब चीज़ों में अच्छे क्वालिटी पर ध्यान देना ज़रूरी है। उसके बाद है लटकाव, ड्रैप इसको ड्रैप कहते हैं। सिले सिलाए तैयार वस्त्र खरीदते समय एक अन्य गुण का गुण का होना आवश्यक है, जैसे वस्त्र का लटकाव अथवा ड्रैप। अक्सर हम अपनी इच्छा अनुसार उत्तम डिजाइन से निर्मित तैयार रेडीमेड वस्त्र लेते हैं, परंतु उससे पहनने के पश्चात हमें यह ज्ञात होता है कि उसमें उचित लटकाव न होने के कारण वह ठीक से क्रीज नहीं बनाता और पहनने के बाद आकर्षक नहीं लगता। लटकाव होना वस्त्रों में वो भी बहुत ज़रूरी है। अतः प्राय तैयार रेडीमेड वस्त्रों में आकर्षक डिजाइनर डिज़ाइन व आकर्षक रंगों का प्रयोग इतनी कुशलता से किया जाता है कि खरीदार उस आकर्ष, आकर्षण के आधार पर कपड़े की किस्म को जांचे बिना ही वस्त्र खरीद लेते हैं। देखने में वस्त्र अगर सुंदर दिखता है तो फिर बाकी चीज़ों पर से ध्यान चला जाता है, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए। एक क्वालिटी को देखना तो बहुत ज़रूरी है। यह समस्या सस्ते किस्म के वस्त्रों में अधिक आती है। अतः तैयार वस्त्र खरीदते समय केवल डिजाइन तथा मूल्य का ही नहीं, अपितु अच्छे किस्म के कपड़ों का भी ध्यान रखना चाहिए। ऐसा नहीं है कि वो देखने में बहुत सुंदर है, डिज़ाइन बहुत अच्छा है, कलर बहुत अच्छा है और तो हम लोगों ने उसे ले लिया, ऐसा नहीं करना है। वो उसकी क्वालिटी, कपड़े की क्वालिटी को भी देखना है, उसके मूल्यों को भी देखना है, ताकि वो हमारी आर्थिक क्षमता के अनुरूप है या नहीं। और ऐसा नहीं कि हम बहुत महंगे वस्त्र ले लेते हैं, क्वालिटी अच्छी नहीं है तो वो बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है, तो इससे ग्राहकों को परेशानी हो जाती है। तो इस चैप्टर में हम लोगों ने क्या क्या देखा? पत्रिकाओं में वस्त्रों के रंगीन चित्र देखकर निश्चित कीजिए कि आप अपने लिए कौन सा वस्त्र उपयोगी समझते हैं। क्या होता है कभी कभी पत्रिका के माध्यम से भी, वस्त्रों के प्रचार प्रसार के माध्यम से भी वस्त्रों को देखने समझने का मौका मिलता है। तो हमारे ऊपर कौन सा चीज़ सुटे, सुटेबल होगा, ये देखना ज़रूरी है। अपने धन का अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए वस्त्र खरीदते समय गुणवत्ता की जांच करना बहुत आवश्यक है। लेबल तथा ब्रांड ये भी देखना है। गुणवत्ता के चिन्हों से भी परिचित होना है और हमारे लिए क्या उपयोगी है, इस हिसाब से वस्त्रों का चुनाव करना है। अच्छे चयन से हमारे वस्त्र बेकार बेकार नहीं जाएंगे। प्रत्येक रेडीमेड वस्त्र को खरीदने के पहले उसे पहनकर अवश्य देखें ताकि पता चले कि हमारे ऊपर वो अच्छा लग रहा है या नहीं, या हमारे शरीर के अनुरूप है या नहीं। बड़ा बड़ा होने से उसे छोटा करवाया जा सकता है, नहीं तो फिर छोटे होने से उसके साइज में बदलाव किया जा सकता है। प्रत्येक रेडीमेड वस्त्र को खरीदने से, खरीद कर लाने से पहले उसे पहन कर देख ले, उसकी फिटिंग कैसी है, उसका रंग आपके ऊपर अच्छा लग रहा है या नहीं, इसे भी ध्यान में रखना है। तो बच्चों, आज हम लोगों ने ये बने बनाए वस्त्रों के बारे में विभिन्न जानकारियाँ प्राप्त की। अगले वीडियो में हम लोग इसके कुछ प्रश्न उत्तर सॉल्व करेंगे, जिसमें अभ्यास के प्रश्न में अति लघु लघु उत्तरीय और दीर्घ दीर्घ लघु उत्तरीय प्रश्न उत्तर हैं, प्रश्न हैं और फिर बहुविकल्पीय प्रश्न। इन सबों की चर्चा हम लोग अलग अलग वीडियो में करेंगे। आप लोग ध्यान से पढ़ें, ध्यान से सुनें। आज के लिए इतना ही। Thank you.